जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको करवा चौथ से संबंधित जानकारी दूंगा। करवा चौथ तीन प्रकार की महिलाओं को बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए। करवा चौथ का व्रत विशेष ही पवित्र व्रत होता है। जितना यह पवित्र है उतना ही कठिन भी होता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए, उम्र के लिए, वह अपनी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए व्रत करती हैं। यह व्रत विशेष ही पवित्र व्रत है। शास्त्रों के हिसाब से इस दिन जो सुहागिन महिला यह व्रत करती हैं, उनके पति पर कभी भी किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं आती। एक बार यह व्रत शुरू किया जाए तो इस व्रत को बीच में नहीं छोड़ते। इस दिन भगवान विष्णु, भगवान गणेश, चौथ माता व भगवान शिव जी की और माता पार्वती की पूजा की जाती है। इस दिन सुहागिन महिलाएं सुहाग का सामान सासू माँ को देती हैं, साथ ही सुहाग की चीजें भी संभाल करके रखती हैं। माता पार्वती के सामने सिंदूर रखा जाता है और सिंदूर से मांग भरती हैं, जिससे उनके पति पर कभी कोई कष्ट नहीं आता। लेकिन तीन प्रकार की महिलाओं को यह व्रत नहीं रखना चाहिए। सबसे पहली महिला है जिनका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, जिनके किसी वजह से बीमारी है, परेशान हैं, दवाइयाँ खा रहे हैं, बिना दवाई के नहीं रह सकते, बिना खाए नहीं रह सकते, तो उनको व्रत रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। उनकी जगह पर उनके पति व्रत रख सकते हैं। महिला का हाथ लगवा करके, सामान मंस करके संकल्प पूर्वक वह व्रत रख सकते हैं और शाम को अपनी पत्नी को कथा सुना करके चंद्रमा को अर्घ दे सकते हैं। इससे व्रत की पूर्ति हो जाती है और व्रत का पूर्ण फल प्राप्त होता है। दूसरी प्रकार की महिला, जो महिला हॉस्पिटल में भर्ती हैं, किसी कारणवश हॉस्पिटल में है और करवा चौथ का व्रत आ गया है, तो वह हॉस्पिटल में ही भावात्मक रूप से चंद्रदेव का आह्वान करें। वहीं पर आप फलाहार लेकर के व्रत रख सकते हैं। पूरे दिन व्रत रखें, अगर भूखा ना रह सके तो फलाहार वगैरह या जूस वगैरह ले सकते हैं। इससे व्रत खंडित नहीं होता है। शास्त्रों में कहा गया है कि स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए व्रत रखना चाहिए। अगर स्वास्थ्य में कोई परेशानी है, बीमार है, तो उनको नियम में बंधना नहीं चाहिए। जैसे उनकी बस की उसी प्रकार से व्रत रखना चाहिए। नंबर तीन, जो महिलाएं गर्भवती हैं, जिनके सातवें, आठवें या नौवें महीने का गर्भ है, बच्चे को ध्यान में रखते हुए बच्चे के स्वास्थ्य पर किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव ना पड़े, वह इस प्रकार से ध्यान में रखते हुए इस व्रत को रखें। अगर नौवां महीना चल रहा है, ज़्यादा परेशानी है, आठवां महीना चल रहा है, तो वह लिक्विड साथ चीज़ें ले सकते हैं, जैसे जूस है या फल है, ऐसे लेकर के इस प्रकार से व्रत रखते हुए इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। करवा चौथ का व्रत भावात्मक व्रत है और यह व्रत प्रेम का प्रतीत होता है। इस व्रत में जिस प्रकार से मैंने बताया है, अगर इनमें से कोई भी परेशानी आपको है तो उसी प्रकार से ये व्रत रख सकते हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं है। यह व्रत विशेष ही पवित्र व्रत है और पवित्रता का भी विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। इस दिन पूरे दिन किसी से लड़ाई झगड़ा ना करें, किसी से अपशब्द ना बोलें, अपने सुहाग की चीजें किसी को शेयर ना करें, इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। साथ ही काले, सफेद व भूरे कलर के वस्त्र धारण नहीं करने चाहिए। इस दिन आप लाल वस्त्र व मैरून वस्त्र धारण कर सकते हैं, कलरफुल कपड़े धारण कर सकते हैं। इस दिन इन बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपको व्रत का पूरा फल मिलेगा और करवा चौथ माता आपको आशीर्वाद देंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।